इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच सबसे पुरानी मानी जाने वाली क्रिकेट की जंग Ashes सीरीज शुरू हो चुकी है। इंग्लैंड की शुरुआत खराब रही और पहली ही गेंद पर मिचेल स्टार्क ने ओपनर रॉरी बर्न्स को बोल्ड करके मुकाबले को रोमांच से भर दिया। Ashes में 1936 यानी 85 साल बाद मैच की पहली गेंद पर विकेट गिरा। Ashes के एक सौ उनतालीस साल के इतिहास में ऐसा चौथी बार हुआ है। पहली बार यह सीरीज अठारह सौ बयासी में खेली गई थी। आइए अब जानते हैं Ashes सीरीज का राख से क्या संबंध है। दरअसल इसका नाम एश यानी राख पर ही रखा गया है। वर्ष अठारह सौ बयासी में ऑस्ट्रेलिया ने एक मैच की सीरीज के लिए इंग्लैंड का दौरा किया। ओवल में हुए उस मुकाबले को ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया था। इस हार के बाद एक ब्रिटिश अखबार द स्पोर्टिंग टाइम्स ने व्यंग्यपूर्वक शोक संदेश लिखा, इंग्लिश क्रिकेट की मृत्यु हो चुकी है और उसकी चिता जलाने के बाद राख ऑस्ट्रेलिया अपने साथ ले जा रहा है। इसके एक साल बाद इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया। तब इंग्लिश मीडिया ने लिखा, quest to recover those Ashes, यानी उन राख को वापसी की खोज में। जितनी Ashes सीरीज रोचक है, उतनी ही इसकी ट्रॉफी भी। जब अठारह सौ तिरासी में इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया का दौरा किया तो सीरीज दो एक से जीती। फिर गिल्ली को जलाकर उसकी राख एक राख रखने वाले टेराकोटा के बर्तन में डालकर इंग्लिश कप्तान इवो ब्लिक को दी गई। Ashes trophy उसे ही माना जाता है। यह ट्रॉफी महज 10.5 सेंटीमीटर की है, जिसे दुनिया का सबसे छोटी ट्रॉफी माना जाता है। अठारह सौ बयासी से अब तक इकहत्तर Ashes सीरीज खेली गई है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने 33 और इंग्लैंड ने 32 जीती है। सिर्फ छह सीरीज ड्रॉ रहीं। सीरीज हर दो साल में होती है। अगर सीरीज ड्रॉ होती है तो पिछले विजेता को ही ट्रॉफी दे दी जाती है। क्रिकेट जगत में इंग्लैंड बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच मैच को भारत बनाम पाकिस्तान जैसा ही रोमांचक व कड़े मुकाबला वाला समझा जाता है।